गाइस, इस मूवी से पहले मैंने फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी अपने चैनल पर अपलोड कर दिया है और आज हम जिसकी बात करने वाले हैं वह Stuart Little का सेकंड पार्ट है, जो कि एक live action computer animated family comedy movie है, जो कि 2012 के अंदर रिलीज हुई थी। गाइस, इसके बाद में इसका एक थर्ड पार्ट भी है जो कि कम्प्लीटली एनिमेटेड है। तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सेटिंग मूवी को, जहाँ पर हम देखते हैं कि स्टुअर्ट अपने घर में था, उसे रहते हुए कुछ साल हो चुके थे और उसकी मम्मी डैडी जाने की जांच की मम्मी डैडी अब स्टुअर्ट की पहले से भी ज्यादा पैम्परिंग करने लग गए थे। इन लोगों के घर में एक नया मेंबर भी था जिसका नाम था मार्था। ये टॉर्च की छोटी बहन है। रोड को किसी भी गेम खेलने की परमिशन नहीं थी, इसी कारण वह फुटबॉल के मैच में साइड में ही बैठा था। लेकिन फुटबॉल के मैच का टाइम पर एक बच्चा इंच हो जाता है, इसी कारण अब बारी थी स्टुअर्ट की जॉन्च को फुटबॉल की इतना ज्यादा खास पसंद नहीं था, लेकिन जब सभी बच्चे उसकी तरफ भाग जा रहे थे तो उसी टाइम फुटबॉल को शॉट देता है। उसे ये नहीं पता था इस फुटबॉल के अंदर स्टुअर्ट ही था। यह एलिनोर फैक्ट्री का आपस में बहुत ज्यादा कंसर्न हो गए थे। स्टूडेंट को लेकर एक दिन जो जस्ट पेट के अपने प्लेन को रेडी कर रहे थे और तभी आप रिचार्ज का फ्रेंड मिल जाता है जिसके साथ में जॉर्ज खेलने के लिए चला जाता है। तो वह सोचता है कि उस पर वह अकेले ही ठीक करने का, लेकिन जवानी अंसारी को प्ले चालू हो जाता है और पूरे घर के अंदर स्पोर्ट्स प्लेन के अंदर बैठक घूम रहा था। जैसे यह नोट कर पा सके उनके घर के अंदर आती है कि तभी यह टोटका पेन घर से बाहर निकल जाता है जो कि सीधा सेंट्रल पार्क में चला जाता है और उसके बाद क्रश हो जाता है। सभी सोचते हैं कि इस पेड़ को काफी सस्ता चोट आई होगी और इसके बाद में जो सपोर्ट से गुस्सा हो गया था क्योंकि एयरप्लेन टूट चुका था। फैब्रिक टूट को कहते हैं कि बैठक कोई बात नहीं है, से से होती रहती है, तो मैं काम करूँ जैसे चाट्स ने कोई नए दोस्त बनाए हैं वैसे तुम भी कोई नए दोस्त बना कोशिश करो। इसी कारण स्टुअर्ट स्कूल के अंदर सभी लोगों से दोस्ती करने के लिए हाथ आगे बढ़ाता है, लेकिन उसे कोई भी दोस्ती नहीं करता है। घर आते वक्त रूट के कार के अंदर एक उड़ती हुई बोर्ड आती है जो कि थोड़ी सी इंजर्ड थी और स्टुअर्ट को पता चलता है कि इसके पीछे एक फैलकर लगा हुआ है, यानी कि 15 स्टुअर्ट ब्रॉड को बचाते हुए घर ले जाता है और उसे उसका नाम पूछता है। वह अपना नाम माइक्रो बताती है और बताती है कि इस बालकनी में पूरा घर पर बात कर दिया है और मैं इससे ही बचती हुई यहाँ पर पहुँच गई। स्टुअर्ट फॉलो कहता है कि तुम्हारी कंडीशन ठीक नहीं है, तुम चाहो तो कुछ दिन हमारे साथ ही रुक सकते हो। तो मारो कहती है कि मैं यहाँ नहीं रुक सकती हूँ, यह तुम लोगों का घर है। और इसके बाद में स्नोबॉल भी कहता है कि मम्मा कभी भी इसे अपने घर में नहीं रहने देगी। मामला बताती है कि मेरे पास एक पैंथर जो कि मेरी मम्मी की लाश निशानी थी वहीं अब टूट गई है। वह बेलदौर फैक्ट्री घर पर आते हैं तो वह मामलों को देखते हैं और उसे देखकर खुश हो जाते हैं और घर में रहने की परमिशन भी दे देते हैं। टूट को अगले दिन स्कूल जाना था और यहाँ पर मारियो का ध्यान रखने क्वेलिन और थी। यहाँ पर मामलों से मिलने के लिए वापस से फैल्कन आया था और उसे डराता धमकाता है। वे बोलता है कि तुम्हारी काम पर ध्यान दो, तो मारियो कहती है कि इस फैमिली के पास में ज्यादा कुछ भी नहीं है, मॉम के पास में सिर्फ दो कैरेट की रिंग ही है, हम चाहे तो कोई और घर पर जा सकते हैं। तो फैशन कहते हैं कि तुम्हें लोग से कुछ ज्यादा ही अटैचमेंट हो चुका है, तुम्हें स्टार्टिंग से मैंने पाला है, मैंने बड़ा किया है, तुम हर काम मैंने सिखाया है, तो तुम अपना ध्यान अपने काम से मत भटकाव। इसके बाद में सभी लोग मामलों के साथ में अच्छा टाइम स्पेंड करने लगे थे, यानी कि अब स्कूल के पास में भी अपनी एक फ्रेंड थी और मार्क लोपेज स्टुअर्ट को छोड़कर कहीं नहीं जाना चाहती थी। एक दिन फेल करना के मामलों को धमकी देता है कि अगर तुमने तुम्हारा काम जल्द ही नहीं किया तो मैं तुम्हारी छोटे चूहे को खा जाऊंगा। के बाद में हम देखते हैं कि एक दिन एलन और अपने घर का काम कर रही थी, इसी कारण वह अपने रिंग उतार कर रख देती है। जब फैब्रिक वहाँ उसकी हेल्प करने के लिए आता है, लिंग और वहाँ से कुछ देर के लिए चली जाती है। तो अपने रिंग नहीं देखती है। इन दोनों को लगता है कि रिक्शा के अंदर बेसिन में गिर गई है। टूट वहाँ पर आकर बताता है कि मुझे मॉम की हेल्प करने दीजिए, आप लोगों से हमेशा कमजोर समझते हैं, लेकिन प्लीज मैं मॉम ड्यूरिंग खुद लेकर आना चाहता हूँ। इसलिए फैब्रिक और जॉर्ज उसे एक पतली सिगरेट से लटका के बेसिन के अंदर पहुँचा देते हैं। एलियन और वहाँ पहुँच जाती है तो फैक्ट्री के आता है कि हमने तो कुछ भी नहीं किया है, न हमने इस में कुछ डाला है। उसी टाइम पर उतरे टूट जाता है जिस टूट लटक रहा था और तभी वहाँ पर मारियो आती है जो कि अनार की कली से बॉयल स्किन को निकालकर सीधा बेसिन के अंदर डालती, जिससे कि स्टोर बाहर आ जाता है। सभी लोग सोचते हैं कि मौलो सच में बहुत अच्छी बट है, लेकिन मामलों में अपना काम कर लिया था, यानी कि उसे जोर इंच पुरानी थी। उसने वोटिंग चुरा ली और इसके बाद वह रात में ही घर से चली जाती है। अगली सुबह स्टुअर्ट उसे बहुत ढूंढा है, लेकिन मामलों कहीं भी नहीं मिलती है। लिंग और फिर एडिट बोलते हैं कि वह एक बर्ड है, वह सकता है वह अपने घर चली गई हो। रात होने तक भी टूट को लगता है कि शायद मामलों वापस आ जाएगी, लेकिन जब वह नहीं आती तो वह बिग बॉस को बोलता है कि मुझे उसे ढूंढना पड़ेगा, वह सकता है कि वह मैं उसे फिर से परेशान कर रहा हो। तो शौच कहता है कि तुम अकेले नहीं जा सकते हो, मैं चलता हूँ तुम्हारे साथ। तो स्टुअर्ट कहता है कि तुम यहीं रहो और मेरा सर छुपा के रखो। इसी कारण नोबेल को सपोर्ट के साथ जाना पड़ता है। अगले दिन जॉर्ज अपने मम्मी डैडी से झूठ बोलता है कि स्टुअर्ट तो सुबह सुबह इरसेल के लिए स्कूल चला गया है। यहाँ पर यही चीज अपने फ्रेंड्स को बताता है कि मैंने घर पर तुम्हारा नाम लिया है, स्टोर तुम्हारे घर पर है। यहाँ पर स्टोर्स नोबल काफी समय से मामलों को ढूंढ रहे थे, उन्हें उसका पता नहीं चल रहा था। इसी कारण इस मोबाइल अपने फ्रेंड मोंटी की हेल्प लेता है और फैल्कन के घर का पता पूछता है। तो मोंटी कहता है कि वह पास बहुत ही ज्यादा तेज है, वह तुम लोगों को मार देगा जो भी उस बिल्डिंग पर जाता है जहाँ उसका घर है, वहाँ से कोई वापस नहीं लौट के आता है। और इसके बाद में स्टुअर्ट सूबेदार और पुश्किन बिल्डिंग पर पहुंच जाते हैं जहां पर वह लाइन रहा करता था। यहां पर स्टुअर्ट भी एक बार जॉब्स को कॉल करके बताता है यह मुझे अभी तक मारियो नहीं मिली है और मैं जल्दी घर आ जाऊंगा, लेकिन इसी टाइम पर घर पर विला जाता है। जबकि जोन्स ने अपनी मॉम से कहा था ड्यूटोविल के घर पर है। यह स्टुअर्ट को बिल्डिंग की सबसे टॉप पर पहुंचना था, इसी कारण वह एक बलून की हेल्प लेता है और सीधे टॉप फ्लोर पर पहुंच जाता है। वहाँ पर वह मामलों को आवाज लगाता है, लेकिन तब तक उसके सामने फैल्कन आ जाता और सारी सच्चाई बता देता है कि तुम्हारी घर से तुमर ने चोरी की है। तो वह पूछता है कि मारो आखिर तुमने ऐसा क्यों किया, तो मामलों कुछ भी जवाब नहीं दे पाती है। और उसके बाद में वह फैल्कन टोट को उठाकर उस बिल्डिंग से नीचे फेंक देता है, बालों से बचाने की कोशिश भी करती है, लेकिन वह फैल्कन बालों को एक बॉक्स में बंद कर देता है। ये काफी देर होने पर जब स्टुअर्ट नीचे नहीं आता है तो उस नोबेल उस बिल्डिंग पर जाने की कोशिश करता है। रोल को पता चलता है इस पहल करने वालों को एक छोटे से टिन के डिब्बे के अंदर बंद कर रखा है। टोटके जो बाहर की ओर खुलती है तो उसे पता चलता है कि वह एक का बीच वोट पर है और वह अपने घर से बहुत दूर जा चुका है। यहाँ पर रैली नॉट फील के घर पर पहुँच जाती है और कहती है कि स्टॉप के घर पर है ना। और उसके बाद में एंटीऑक्सीडेंट अपने सामने टॉर्च को लेकर बैठते हैं और पूछते हैं कि आखिर तुमने हमसे झूठ क्यों कहा। कोर्ट कहते हैं कि मैंने मेरे भाई से वादा किया है और मैं यह वादा नहीं तोड़ सकता हूँ। यहाँ दूसरी तरफ स्टुअर्ट को अपना वही टूटा हुआ प्लेन मिल जाता है। वहाँ पर पड़े हुए सारी कार्तिक मुसलमान को वापस ठीक करता है।
और फिर से एक बार अपनी उड़ान भर लेता है। यहाँ पर लिटिल फैमिली स्टुअर्ट को ढूँढने के लिए निकल चुकी थी। इधर नोबेल जब बालों को स्ट्रेट के थपेड़ों से निकाल देता है कि तभी वहाँ पर फेल करना जाता है। इसी कारण स्नो बिल्डर की मारी उसी स्टेप के अंदर बैठ जाता है। माहरूफ वेलकम को बताती है कि अगर तुमने स्लो बेल्ट को नीचे फेंका तो मैं ये ऋतु में कभी नहीं दूँगी और मैं तुम्हें हमेशा के लिए छोड़कर जा रही हूँ। यहाँ फैल्कन मामलों के पीछे दौड़ता है और नोबेल भी बिल्डिंग से नीचे गिर जाता है। जैसे ही फैल्कन मोरल को पकड़ने वाला था कि तभी वहाँ पर स्टुअर्ट पहुँच जाता है अपना प्लेन लेकर और अभी दोनों अपना प्लेन लेकर हवा में उड़ रहे थे और यहाँ लिटिल फैमिली पेस्ट को देख रही थी। मारियो कहती है कि हम इस प्रेगनेंसी कभी नहीं बच सकते हैं, लेकिन तभी स्टुअर्ट अपने प्लेन को पलट देता है और वह मार्किंग को कहते हैं कि मैं तुम्हें वापस लेने आऊँगा, लेकिन मुझे इस पहल को आज ही हराना है। इसके बाद में जो तनु सूट की तरफ़ आ रहा था कि तभी स्टुअर्ट अपने हाथ में रिंग लेता है और उसे फैल्कन की आँखों में चमकाता है। इस कारण फैल्कन की आँखों में थर्टी चमक के कारण ध्यान भटक जाता है। वह अपना प्लेन छोड़ के ये ज़मीन पर लैंड करने वाला था और वह मार डाला कि उसे बचा लेती है। उसने आखिर इतनी मदद की थी, फिर भी मार्लो कुछ समय तक तो यहाँ पर इस स्टोर के घर पर रहती है, लेकिन एक टाइम के बाद में भी मामलों को अपने घर वापस जाना था। और यहाँ पर मौजूद सभी को गुड बाय करके अपने घर की तरफ़ चली जाती है और स्टुअर्ट कहता है कि वह एक दिन ज़रूर लॉन्च किया है कि इसी के साथ चाहिए एक फैमिली फ्रेंडली मूवी यहीं पर खत्म होती है। इसका थर्ड पार्ट का इस कम्प्लीटली एनिमेटेड है। तो चलिए फिर मिलते हैं अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।